Hi everyone, welcome back to my channel. आज की video हम सीखने वाले हैं कि brush tool और ग्रेडियंट कलर का यूज करके शेड्स कैसे क्रिएट कर सकते हैं। और अगर आप कंफ्यूज होते हो कि एक ही कलर के डिफरेंट शेड्स कैसे क्रिएट करें या ग्रेडियंट कलर का यूज करके स्मूथ ट्रांजिशन कैसे बना सकते हैं ताकि जो आपका डिज़ाइन है वो और भी प्रोफेशनल दिखे, तो ये video आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो इस टॉपिक पे मुझे पहले भी कमेंट आ चुका था, तो आई एम सॉरी कि मैं इस पे बनाना भूल गई थी। और आपके सेकंड कमेंट के लिए थैंक यू सो मच। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। तो ये रहा हमारा कैनवास और सबसे पहले हम सिलेक्ट करेंगे अपना Brush Tool जिसका शॉर्टकट है बी। और यहाँ पे आप सबसे पहले जो हमारा Brush Tool का पैनल है हम वो ओपन करेंगे। तो उसके लिए हम या फिर राइट क्लिक करेंगे तो भी हमारे सामने ओपन हो जाएगा, या फिर अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ से भी ओपन हो जाएगा। और यहाँ से आप अपने brush का जो साइज़ है आप उसे यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। ओके, और brush के साइज़ को कम ज़्यादा करने का एक और तरीका है, आई मीन बहुत सारे तरीके हैं। सेकंड वाला ये है कि अगर आप राइट ब्रैकेट स्क्वायर को प्रेस करते हैं तो जो आपका brush का साइज़ है वो इंक्रीज होगा। अगर आप लेफ्ट वाला ब्रैकेट स्क्वायर प्रेस करेंगे तो उसका साइज़ जो है वो कम होगा। तो आप यहाँ से अपने brush के साइज़ को कम ज़्यादा कर सकते हैं। एंड then उसके बाद एक और तरीका है, अगर आप ऑल्ट होल्ड करें देन अगर आप जब आपका brush है अगर उसे आप राइट की तरफ ड्रैग करेंगे तो उसका जो साइज़ है वो इंक्रीज होगा। अगर लेफ्ट की तरफ अगर प्रेस करेंगे तो जो उसका साइज़ है वो कम होगा। तो यहाँ से आप अपना जो brush का साइज़ है उसे आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। एंड देन अब आ रही है हमारे हार्डनेस की। अगर हार्डनेस ये देखिए यहाँ पे पूरा हार्डनेस हमारा हंड्रेड परसेंट है। अब ये क्या चीज़ है, तो पहले मैं यहाँ पे एक न्यू लेयर लेती हूँ एंड देन साइज कम करती हूँ। यहाँ पे देखिए हार्डनेस हमारा हंड्रेड था, अब मैं यहाँ पे प्रेस करूँगी, सॉरी कलर चेंज कर लेते हैं, तो ये देखिए बहुत ज़्यादा शार्प है। अगर मैं इसके हार्डनेस को कम कर देती हूँ पूरे जीरो परसेंट पे एंड देन अगर मैं करती हूँ तो ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट है, स्मूथ यहाँ पे इसने अप्लाई किया। तो यहाँ से भी आप इसके हार्डनेस को कम ज़्यादा रख सकते हो अपने डिज़ाइन के हिसाब से। एंड देन उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको आपने जो भी लेटेस्ट आपने ब्रशेस यूज़ किया है वो सारे यहाँ पे है और जो भी आपने मतलब लास्ट टाइम जो आपका brush होगा वो वहाँ पे ऐड होता जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे देखिए आपके ब्रशेस के टाइप दे रखे हैं कि कितने टाइप के होते हैं। तो जो हमारे डिफ़ॉल्ट होते हैं आई थिंक वो सिर्फ फोर होते हैं एंड देन उसके बाद हम सारा अपना डाउनलोड करते हैं। जैसे कि फर्स्ट है हमारा जर्नल जर्नल ब्रशेस, और ये मोस्टली ब्रशेस होते हैं जिनका हम यूज़ करते हैं अपने शेप को क्रिएट करने के लिए, या फिर जो हमारा अलग-अलग कलर का यूज़ करके जो हम ग्रेडियंट बनाते हैं वो मोस्टली हम इन्हीं ब्रशेस का यूज़ करते हैं।
एंड उसके बाद हमारे पास है ड्राई मीडिया ब्रशेस, ये बहुत मतलब अलग-अलग टाइप के काम करते हैं, तो इससे इसके ऊपर हम नेक्स्ट टाइम video बनाएंगे, लेकिन आज हमारा थोड़ा बेसिक सा है। एंड देन उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको जो ब्रशेस का एंगल दे रखा है कि आप यहाँ से अपने ब्रशेस का एंगल चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे इसका कोई फ़ायदा तो है नहीं क्योंकि ये पूरा सर्कल है, तो यहाँ पे ये क्या ही एंगल का फ़र्क पड़ेगा, लेकिन है यहाँ पे देखिए अगर इसे आप इस तरीके से फ्लैट करते हैं, मतलब थोड़ा सा पता नहीं क्या कहते हैं, अगर आप इसे थोड़ा सा ऐसे फ्लैट करते हैं एंड देन मैं इसके हार्डनेस को इंक्रीज कर देती हूँ और साइज़ कम कर देती हूँ, तो देन देखिए यहाँ पे ये किस तरीके से ड्रैग कर रहा है। आई एम सॉरी, ये बहुत बुरा यूज़ कर रही हूँ मैं इससे। तो यहाँ पे देखिए ये इस तरीके से हो रहा है और इसका जो एंगल है हम वहाँ पे इस अपने हिसाब से ऐसे चेंज कर सकते हैं। ओके, तो जो इसका एंगल है उसे चेंज करने का और भी तरीका है, जैसे कि मान लीजिए आप अपने कीबोर्ड का लेफ्ट एरो अगर आप प्रेस करते हैं तो जो इसका एंगल है वो देखिए ऑटोमेटिक चेंज हो रहा है। अगर आप राइट वाला प्रेस करते हो तो ये देखिए ये इस तरीके से रिवर्स रोटेट हो रहा है। तो आप यहाँ से भी अपने ब्रशेस का एंगल जो है वो यहाँ से आप चेंज कर सकते हो। तो आई होप आपको इतना सारा समझ में आ गया होगा कि ये ब्रशेस से सेटिंग कैसे है। तो जो यहाँ पे था वही चीज़ हमारा जो राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी होगा। अब मैं इस लेयर को डिलीट कर रही हूँ एंड देन उसके बाद हमारा जो आ रहा है नेक्स्ट वो हमारी ब्रश की सेटिंग। यहाँ पे क्लिक करें तो ये देखिए हमारे पास हमारी ब्रश की सेटिंग ओपन हो जा रही है। तो सबसे पहले हम ब्रश के टिप शेप देख लेते हैं कि यहाँ पे साइज तो आपको पता लगे कि यहाँ से आपने साइज को कम ज़्यादा करना है, यहाँ से आप रोटेट कर सकते हो और इसे मैं नॉर्मल कर रही हूँ। एंड देन यहाँ से एंगल भी आप इस तरीके से चेंज कर सकते हो। ये देखिए अगर लेफ्ट की तरफ करूँगे तो चेंज होगा, राइट की तरफ करेंगे तो चेंज होगा। और राउंडनेस भी इसका देखिए ये सॉफ्ट एंड स्मूथ वाला ये, और हार्डनेस भी आप यहाँ से कर सकते हो। और जो हमारा लास्ट है स्पेसिंग, ये स्पेसिंग क्या है, मान लीजिए स्पेसिंग हमारा पूरा वन पे है एंड देन अगर मैं यहाँ पे कुछ ड्रैग करती हूँ तो ये देखिए बहुत ही स्मूथली हो रहा है। लेकिन जैसे मैं इसकी स्पेसिंग को इंक्रीज करूँगी एंड देन अगर देखें कि ये इस तरीके से हो रहा है, जितना ज़्यादा आप स्पेसिंग इंक्रीज करोगे इन ब्रशेस के बीच में उतना ज़्यादा स्पेस क्रिएट होता जाएगा। तो कई बार हमारे लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है हमारे डिजाइन को क्रिएट करने में। तो आप जितना ज़्यादा स्पेस क्रिएट करोगे ये उतना ज़्यादा करते जाएगा। तो आई होप आपको इतना समझ में आ गया होगा। एंड देन जो बाकी के सेटिंग है इसके बारे में हम नेक्स्ट टाइम video बनाएंगे, क्योंकि अगर ये भी मैं इसमें बताने लगी तो हमारा video बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगा। तो, तो अब हम ब्रश का यूज़ करके कुछ अमेजिंग सा क्रिएट करते हैं जो मोस्टली मैं अपने डिजाइन्स में क्रिएट करती हूँ, मैं वही बताऊंगी। तो उसके लिए हम सबसे पहले यहाँ पे बनाते हैं एक सिलेक्शन और यहाँ से हम न्यू लेयर लेंगे, क्योंकि जो भी आपको क्रिएट करना हो आप अपना न्यू लेयर बनाते रहें। तो यहाँ से हम कलर चेंज करने हैं कि आपको कौन सा कलर चाहिए। तो मैं ले लेता हूँ डार्क ब्लू और उसे फिल करने के लिए हम करेंगे ऑल्ट बैक स्पेस एंड देन हम फिर से एक न्यू लेयर लेते हैं और brush tool सेलेक्ट करेंगे और अब हमें चाहिए ब्राइट कलर।
एंड देन उसके बाद यहाँ पे मैं एक और चीज़ बताना आपको भूल गई। यहाँ पे देखिए ओपेसिटी हमारी फुल है, अगर मैं यहाँ पे कर रही हूँ तो ये देखिए कैसे होगा। और इसका अगर हम ब्लेंडिंग मोड चेंज करते हैं तो ये देखिए स्क्रीन, फिर से एक न्यू लेयर लेते हैं और इसमें थोड़ा और ब्राइट कलर लेंगे, ओपेसिटी थोड़ा कम कर देते हैं, साइज कम करेंगे और यहाँ पे इन पे अप्लाई करते हैं। ब्लेंडिंग मोड फिर से इंक्रीज कर देंगे, सॉरी स्क्रीन कर देंगे। Again take a new layer और इस बार हम लेते हैं वाइट और ओपेसिटी थोड़ा और कम कर देंगे, क्योंकि अगर हमारी ओपेसिटी ज़्यादा रहेगी तो ये देखिए बहुत ज़्यादा डार्क हो गया, तो हमें ऐसा नहीं चाहिए। सॉरी ओपेसिटी फुल नहीं था, ये देखिए बहुत ज़्यादा हो गया, तो हमें इतना नहीं चाहिए, हमें इसकी ओपेसिटी कम चाहिए, तो हम कम कर लेते हैं एंड देन हम अप्लाई करेंगे ताकि हमें नेचुरल लुक मिलता रहे। और अब हम इसकी ब्लेंडिंग मोड को चेंज कर लेते हैं, सॉफ्ट स्क्रीनिंग, साइज थोड़ा और इंक्रीज करेंगे और ओपेसिटी कम करते हैं, ये हो गया। और अब उसके बाद देखिए हम फिर से एक न्यू लेयर लेते हैं और अब हम देखेंगे कि जो हमारा फ्लो है वो क्या है या फिर इसका क्या काम है। ओपेसिटी फुल कर देते हैं एंड देन नीचे से मुझे थोड़ा सा और डार्कनेस अप्लाई करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और थोड़ा और डार्क कलर ले लेते हैं। एंड देन देखिए हम क्या करेंगे, अगर मान लीजिए हमारा जो फ्लो है वो पूरा हंड्रेड परसेंट है एंड यहाँ पे अप्लाई करते हैं तो ये देखिए किस तरीके से फ्लो में कर रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा फास्ट कर रहा है। तो हमें ऐसा नहीं चाहिए, तो हम इसका फ्लो कम करते हैं। ये देखिए हम इसका फ्लो जितना कम करेंगे वो उतने ही सॉफ्ट और स्लो स्लो यहाँ पे ये अप्लाई करेगा, जिसे आप बहुत ही ज़्यादा और स्मूथली तरीके से आराम से कर सकते हैं। जितना ज़्यादा फ्लो कम रखोगे उतना ज़्यादा आपका डिज़ाइन का जो बेटर लुक आएगा और रिजल्ट भी अच्छा आएगा। तो यहाँ से ओपेसिटी भी कम कर लेते हैं, ये मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, तो हम इसे डिलीट करते हैं और एक न्यू लेयर लेंगे। ओपेसिटी हमारा कम है और फ्लो भी हमने कम रखा है एंड देन यहाँ पे हम बड़े ही आराम से और धीरे-धीरे यहाँ पे अप्लाई करेंगे ताकि जो हमारा जो डिज़ाइन का आउटपुट है वो बेस्ट आए और प्रोफेशनल लगे। तो यहाँ से आपको फ्लो का और ओपेसिटी के बारे में पता लग गया होगा कि ओपेसिटी का क्या काम है और जो फ्लो है वो ब्रश के फ्लो को हमारे कंट्रोल करता है। आई होप आपको इतना क्लियर हो गया होगा। एंड देन मैं इसे करूँगी कंट्रोल डी। और अब हमने इसके नीचे बनाना है शेडो, तो उसके लिए हम एक न्यू लेयर लेते हैं और brush tool सेलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करते हैं और यहाँ से हम इसे ऐसे डील कर देते हैं और यहाँ अप्लाई करेंगे। थोड़ा और डार्क कलर लेते हैं और यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा होगा कि जैसे शेडो और ये बहुत ज़्यादा एक दूसरे से अलग दिख रहा है, मतलब नेचुरल नहीं लग रहा, तो हमें इसके नीचे भी हमें डार्कनेस लाइन देनी है। तो इसके लिए हम यहाँ पे सिलेक्शन बनाएंगे और एक न्यू लेयर लेते हैं, brush tool सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हम डार्क करेंगे एंड कंट्रोल डी।
आई होप आपको इतना समझ में आ गया होगा कि ये कैसे किया। एंड then जो हमारा ब्रश को सेलेक्ट किया था उसका यूज भी आपको समझ में आ गया होगा। I am sorry, मैं अपने डिजाइन में ऐसे नहीं करती, शायद मैं भूल गई थी। अब हम बैकग्राउंड कलर सेलेक्ट करेंगे तो उसके लिए एडजस्टमेंट आइकन पे जाएंगे और सॉलिड कलर, और यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेते हैं, यही कलर सही है। एंड then हम एक न्यू लेयर लेंगे और फिर से जो प्रोसेस हमने यहाँ पे अप्लाई किया था वही हम करेंगे। तो इसे फुल कर देती हूँ, साइज इंक्रीज करूँगी एंड कलर चेंज कर लेते हैं। ये हो गया। फिर से एक न्यू लेयर लेते हैं, ब्रश में सेलेक्ट करेंगे और ब्राइटनेस कलर ले लेते हैं। मैंने यहीं से पिक कर लिया, ये देखिए ऐसे इसे साइज से इंक्रीज करते हैं, यहाँ पे प्लेस करेंगे, ओपेसिटी कम करते हैं इतने, और फिर से एक न्यू लेयर लेते हैं, brush tool सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे अप्लाई करते हैं। ये देखिए ऐसे ओपेसिटी कम कर देते हैं इससे। यहाँ पे जो ब्रश है वो मुझे सही नहीं लग रहा, ओपेसिटी कम करते हैं। I know ये वो बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं बना पाई क्योंकि मैं यहाँ पे समझा भी रही थी और कर भी रही थी, तो ये अच्छा क्रिएट नहीं हुआ। लेकिन जब आप बनाए तो बहुत ही अच्छे और आराम से प्रोफेशनल तरीके से बनाए। तो देन अगर मैं इन सभी को मैं करती हूँ मर्ज, तो इसके लिए करेंगे alt shift and E and then हमें एक और आर्टबोर्ड चाहिए ताकि जो हमारा ग्रेडियंट है मैं वो समझा पाऊँ। तो यहाँ से हम ले लेते हैं एक न्यू आर्टबोर्ड। अब हम सिलेक्ट करेंगे अपना gradient tool, तो उसके लिए हम प्रेस करेंगे जी एंड देन यहाँ पे हम अपने gradient tool अप्लाई करेंगे। तो ये देखिए जैसे मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ तो यहाँ से हमारा डार्क और यहाँ पे वाइट आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि यहाँ पे हमारी जो सेटिंग है एक तरफ हमारा ब्लैक और दूसरी तरफ हमारा ट्रांसपेरेंट है, तो इसलिए यहाँ पे हमारा जो बैकग्राउंड वाला है वो वही है। ऐसा नहीं है कि इधर ब्लैक है या फिर इधर वाइट है, नो। देन यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे बहुत सारे दे रखे हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको सर्कल भी है एंड देन इसे आप रिवर्स भी कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ से ये रिवर्स हो गया। एंड देन यहाँ पे आपको एंगल भी दिख रहा है, ये देखिए यहाँ पे एंगल भी है, आप इसे भी रिवर्स कर सकते हो। और यहाँ पे रिफ्लेक्शन है, रिफ्लेक्शन जैसे कि जैसे मिरर का मिरर का होता है वैसे ये भी रिफ्लेक्शन है, तो आप यहाँ से कर सकते हैं। आप इन सभी का यूज़ करके कर सकते हो, जैसे यहाँ पर डायमंड है, फिर से मैं एक नो लेयर लूँगी और यहाँ पे ये देखिए आप अलग-अलग तरीके से यहाँ पे डिजाइन कर सकते हो। आपको मेरा जो gradient tool है आपको ये थोड़ा चेंज लग रहा होगा क्योंकि ये जो मेरा वर्जन 2024 है इसलिए यहाँ पे थोड़ा ये शायद एडवांस लेवल का, लेकिन पुराने वाला जो सॉफ्टवेयर था उसमें आई थिंक ऐसा नहीं हुआ। तो हमें उसके लिए हम क्या करेंगे, आप यहाँ पे जाएंगे एडजस्टमेंट आइकन पे और यहाँ पे हम क्लिक करेंगे gradient tool. तो ये देखिए यहाँ से भी आप अपने सेटिंग को चेंज कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे क्लिक की तो यहाँ पे देखिए आपको ब्लैक कलर दिख रहा होगा, लेकिन यहाँ पे आपका वाइट है, मतलब यहाँ पे ब्लैक है बट यहाँ पे ट्रांसपेरेंट है। तो यहाँ से आप अलग-अलग कलर भी ले सकते हो, जैसे कि ब्लू पे क्लिक किया देन ये वाला ये ले लेते हैं। और यहाँ से आप अपना अलग सा ग्रेडियंट भी बना सकते हो। जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पे ये कर रही हूँ और मुझे थोड़ा सा और ब्राइट चाहिए तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगी और ब्राइट कलर ले लेते हैं एंड ओके। और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा जो ग्रेडियंट है वो सेव भी हो जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक किया, ये देखिए यहाँ पे हमारा सेव हो गया एंड ओके। तो यहाँ पे देखिए हमारा लीनियर है, यहाँ पे हम अपना एंगल चेंज कर सकते हैं। देखिए जैसे मैंने एंगल चेंज की और यहाँ से स्केल चेंज करेंगे तो स्केल जितना कम करेंगे तो यहाँ पे जो ट्रांजिशन है, जो स्मूथिंग है वो उतने ही कम होती जाएगी। तो जितना इंक्रीज करेंगे वो उतना ज़्यादा इंक्रीज होगा। एंगल आप यहाँ से चेंज कर सकते हो एंड देन यहाँ पे भी आप रिवर्स कर सकते हो जो मैंने आपको टूल्स में बताई थी। एंड देन यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा होगा रेडियल। जैसे मैंने रेडियल पे क्लिक किया तो वो हमारा वही था जो हमारा यहाँ पे था। और यहाँ से इसके साइज को हम इंक्रीज करेंगे, रिवर्स पे करेंगे, ये देखिए हमारा रिवर्स हो गया। साइज थोड़ा और इंक्रीज कर देते हैं। और हमारे इसके बाद है एंगल, ये देखिए। देन रिफ्लेक्शन, इसको रिवर्स करके देखते हैं, देखिए ऐसे आप रिफ्लेक्ट कर सकते हो। एंड डायमंड, यहाँ से आप साइज कम कर सकते हो, ये देखिए ऐसे। तो आई होप आपको इतना समझ आ गया होगा। तो देन मैं इसे रेडियन पे करती हूँ एंड देन इसके साइज को इंक्रीज, सॉरी स्केल इंक्रीज कर दूंगी और इसे यहाँ पे करेंगे एंड ओके। ये देखिए ये हो गया। और अब हम एक न्यू लेयर लेंगे और यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे एलिप्स टूल। तो हमें इसके बीच में हमने ग्रेडियंट अप्लाई करना है, तो उसके लिए हम एक न्यू लेयर लेते हैं और राइट क्लिक करेंगे, क्रिएट ए क्लिपिंग मास्क, सेलेक्ट करेंगे अपने हम ग्रेडियंट। यहाँ पे मैं एक सर्कल अगर बनाना चाहूँ जैसे कि हमारा ये वाला था, तो ये देखिए बहुत ही स्मूथ एंड इजीली तरीके से ये हमारा यहाँ पे ऐसे बन गया। यहाँ से कलर भी हम चेंज कर सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए मैं वाइट कर लेती हूँ, इसका कलर भी चेंज कर लेते हैं, ये जो ये वाला आई थिंक ठीक है, बट फिर भी चेंज करके देखते हैं एंड ओके। तो यहाँ से आप इससे इंक्रीज कर सकते हो, कम ज़्यादा कर सकते हो। परफेक्ट। जैसे हमने brush tool का बनाया था, ये हमारा ग्रेडियंट का है। तो आप कमेंट में बताइए आपको ज़्यादा अच्छा कौन सा लगा और इजी तरीके से। तो ये देखिए आप यहाँ से ऐसे कर सकते हो एंड ओके, एक सेकंड में बन गया। अब हम इसके नीचे फिर से बनाएंगे शैडो, तो उसके लिए एक न्यू लेयर लेते हैं, brush tool सेलेक्ट करते हैं, फिर देन बट अगर यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, अगर हम इन्हें सिलेक्ट करके अगर मान लीजिए ग्रुप कर देते हैं या फिर एंड देन अगर मैं इसे रोटेट करती हूँ तो क्या इसका एंगल चेंज होगा? ये देखिए यहाँ पे कि तो ये देखिए जो इसका एंगल है वो वहीं पे है। अगर आप इसे कहीं भी लेके चले जाओ तो ये हमारा जो सर्कल था, जो भी हमारा एंगल था वो वही है, लेकिन शेप हमारा कहीं और जा रहा है। इसका प्लेस हम चेंज कर रहे हैं तो वो ही हमारा पूरा ख़राब हो जा रहा है। लेकिन जो Brush Tool है यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे क्लिक करती हूँ, ये देखिए जो हमारा Brush Tool था, अगर मैं इसके साइज़ को इंक्रीज करूँगी या फिर एंगल चेंज करूँगी तो ये देखिए इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये जैसा था बिल्कुल वैसा ही रहेगा। बट जो हमारा एंगल था वो देखिए ये यहाँ पे चेंज हो जा रहा है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, या फिर आप राइट क्लिक करें एंड देन अगर आप यहाँ से इसे मर्ज ग्रुप कर देंगे, उसके बाद इसे आप चेंज करिए तो इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बट कई बार हमें चेंजेस की ज़रूरत पड़ती है तो यहाँ पे हमारी प्रॉब्लम हो जाती है। तो उसके बाद हमारे पास एक और सोल्यूशन है कि हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं इसे अनडू कर रही हूँ, ठीक है। तो हम एक और सर्कल बनाते हैं एंड देन इसे सेलेक्ट करती हूँ और यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, ब्लेंडिंग ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे gradient colour, sorry gradient overlay. तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो हमने कलर सेव करके रखा था हम वही सेलेक्ट कर लेते हैं, ये वाला, एंड ओके। इसको हम रिवर्स कर देते हैं यहाँ से भी। ये देखिए हमारा रिवर्स हो गया। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छे फ़ायदे हैं कि यहाँ से आप इससे जो स्केल है इससे यहाँ से आप कम ज़्यादा कर सकते हो और एंगल यहाँ से आप चेंज कर सकते हो। अगर यहाँ पे आप रेडियल लेना चाहते हो, ये देखिए जैसे मैंने रेडियल लिया, यहाँ से आप देखिए इस तरीके से कर सकते हो। तो लेकिन हमें सर्कल वाला ही चाहिए तो हम रेडियल पे कर लेते हैं और यहाँ से हम एंगल चेंज करेंगे और इससे स्केल को इंक्रीज कर देते हैं। आई थिंक इट्स परफेक्ट। हमें नीचे थोड़ा और डार्क चाहिए तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसके कलर को थोड़ा और डार्क कर लेते हैं एंड ओके। और अब हमें इसके नीचे फिर से एक शैडो क्रिएट करना, देन ओके। तो यहाँ पे अगर हम इनको सिलेक्ट करते हैं एंड देन इसके साइज को इंक्रीज करते हैं तो देखते हैं क्या होता है। ये देखिए अगर मैं इसे ओके कर रही हूँ तो ये बिल्कुल जैसा था बिल्कुल वैसा ही रहेगा। और इसे हम शायद कहीं भी रख लें, यहाँ पे भी रखेंगे तो भी इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर इसे आप यहाँ पे करते हो तो भी इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर आप एंगल चेंज करते हो तो देन तो भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, बस वो रेट हो जाएगा, लेकिन जो इसका एंगल है वो वही रहेगा। तो मुझे इनमें से सबसे बेस्ट यही लगता है कि मैं ग्रेडियंट ब्लेंडिंग मोड पे जाती हूँ और वहाँ से जो हमारा ग्रेडियंट है मोस्टली मैं, आपने देखा होगा मेरे डिजाइन में मोस्टली मैं वही यूज़ करती हूँ। कभी-कभी मैं Brush Tool का यूज़ करके भी कर सकती हूँ, क्योंकि हमें सभी टूल्स का यूज़ करना चाहिए कि किससे हमारे डिज़ाइन बहुत ज़्यादा जल्दी क्रिएट हो रहा, अच्छा क्रिएट हो रहा है या बेस्ट आउटपुट आ रहा है। तो आप इन सभी का यूज़ करके आप अपने डिज़ाइन को क्रिएट कर सकते हो। जैसे कि हमारा ये हो गया। और एक और चीज़ मैं यहाँ पे बता रही हूँ, जैसे कि न्यू लेयर लिया और यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे रेक्टेंगल टूल।
ये क्रिएट किया और अब हम लेयर पे जाएंगे तो मैं इसे दो तरीके से बताऊंगी, जैसे कि हमारा एक Brush Tool था उसका भी बताऊंगी और ग्रेडियंट का भी बताऊंगी। तो राइट क्लिक करेंगे, ब्लेंडिंग ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे हम कर लेते हैं ग्रेडियंट ओवरले। यहाँ पे हमारा लीनियर, सॉरी रेडियल था, हम यहाँ पे करेंगे लीनियर। एंगल चेंज करते हैं। यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि हमें इसको करना है सेंटर में, इसे हम हटाते हैं, इसे थोड़ा डार्क करते हैं, फिर इसे इंक्रीज करेंगे, एंगल हम रखते हैं 90, ये देखिए एंड ओके। तो ये मुझे बहुत ही इजी तरीका लगता है, लेकिन अगर हम Brush Tool के हेल्प से बनाएं तो देखते हैं। एक न्यू लेयर लिया, राइट क्लिक करेंगे, create a clipping mask, brush tool select करेंगे और हम डार्क कलर लेते हैं ये वाला। पहले हम इसे कलर को चेंज करते हैं और हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे शहर से ऐसे। फिर से एक न्यू लेयर लेंगे, Brush Tool सेलेक्ट करेंगे और ऊपर से ऐसे करेंगे। ये देखिए यहाँ पे भी ये हो गया जो हमने Brush Tool की हेल्प से बनाया। अगर मैं इसे ग्रुप कर रही हूँ एंड देन अगर मैं इसे रोटेट करूँगी तो ये देखिए इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये जैसा था बिल्कुल वैसे ही रहेगा। पर जो हमारा ग्रेडियंट वाला है यहाँ पे फ़र्क पड़ने वाला है, क्योंकि कोई भी बहुत ज़्यादा बेस्ट नहीं है, तो सभी का हमें ध्यान से यूज़ करना है। जैसे कि मान लीजिए अगर मैं इसके एंगल को चेंज कर रही हूँ, हमें ओके करूँगी तो ये देखिए क्या हो गया, ये पूरा ही जो हमारा एंगल था जैसे ग्रेडियंट था वो हमारा पूरा यहाँ पे ख़राब हो जाएगा। तो आप इसको राइट क्लिक करके कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर सकते हैं या फिर आप इसे मर्ज कर सकते हैं। देन अगर आप रोटेट करोगे तो इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि ब्रशेस का यूज करके कैसे हम क्रिएट कर सकते हैं या फिर एक ही कलर के अलग-अलग शेप्स कैसे बना सकते हैं। अगर आपको समझ में नहीं आया तो प्लीज़ कमेंट में बताइए। और जो हमारी Brush Tool की जो सेटिंग थी, अगर आपको इससे ऊपर भी video चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करिए एंड देन उसके बाद मैं इसके ऊपर नेक्स्ट video बनाऊंगी। इसके ऊपर जितने ज़्यादा लाइक हो सके प्लीज़ यार लाइक कर दिया करो। And thank you so much for watching. Bye bye, take care.